इस वीडियो में characteristic को इंग्लिश और हिंदी में क्या बोलते हैं जानेंगे इस वर्ड को sentences में use करके अच्छी तरह से समझेंगे Spelling देख लिजिए C-H-A-R-A-C-T-E-R-I-S-T-I-C characteristic मतलब होता है some quality or feature in someone or something मतलब विशिष्ट लक्षन या विशेष्टा किसी चीज की खासियत अच्छा गुन किसी के अंदर में हो उसको हम characteristics बोलते हैं हिंदी अर्थ होता है विशिष्ट लक्षन विशेष्टा गुन लक्षन खासियत या सिफत सिनॉनिम्स आते हैं English में quality attribute highlight symptom feature peculiarity and it is in love और भी इसके synonyms हो सकते हैं example से sentences में समझते हैं जैसे बोलेंगे the only characteristic the sun got from his father was his dark eyes मतलब बेटे ने अपने बाप से जो सिफत पाया है वो उनकी काली आंखें हैं इसी तरह से दूसरा example हो जाएगा इसी से संबंदित के it is the characteristic of him यह उनकी खासियत है wishes good है that he behaves politely वो नर्म लहजे में बात करता है politely बात करता है with everyone सभी के साथ ठीक है तुमीद आपने characteristic शब्द को English और Hindi में example के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है thanks for watching educator desk